आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा पॉपुलर व्हीकल एंड सर्विस का आईपीओ के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसका बिडिंग डेट क्या है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप इसके अंदर कितना कर सकते हैं, इसका लॉट साइज क्या है, प्राइस रेंज क्या रहने वाला है, यदि आप रेगुलर हैं या फिर इसके एम्प्लॉय हैं तो आपको प्राइस रेंज क्या रहने वाला है। साथ ही साथ जो मेन इसमें क्वेश्चन आता है कि क्या हम लोग इस ये आईपीओ लेना सही रहेगा, इसका रोल मॉडल क्या है, यानी कि popular vehicle and service IPO किस तरीके से पैसा जनरेट करेगा ताकि जो आप पैसा लगाएं वो डूबे नहीं बल्कि वो आपको ज़्यादा करके दे दे। तो ये सिर्फ चीज़ जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट देखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पॉपुलर व्हीकल एंड सर्विस का जो आईपीओ है उसमें आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट चौदह हजार रुपया का कर सकते हैं, यानी कि पचास शेयर का। बिडिंग डेट जो स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होगा 12 मार्च से लेकर के 14 मार्च के बीच में आप इसमें बिडिंग कर सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप इसमें चौदह हजार का कर सकते हैं, जो कि लॉट साइज रहेगा 50 का। प्राइस रेंज जो आपको मिलने वाला है वो मिलने वाला है 280 से लेकर के दो सौ पंचानवे रुपया के बीच में, और ये आईपीओ का इशू साइज है 601.55 करोड़ का। अब हम लोग बाद में देखेंगे इस कंपनी के अबाउट वाले सेक्शन पे, उससे पहले कुछ और इसमें जानकारी देख लेते हैं। तो इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है popular vehicle and service limited, founded हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में, और इसका मैनेजिंग डायरेक्टर है मिस्टर नवीन फिलिप। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी फाइनेंशियल के ऊपर में। तो इसका 2021 में जो रिवेन्यू था वो अट्ठाईस सौ चौरानवे का था, 2022 के अंदर चौंतीस सौ छियासठ का, 2023 के अंदर अड़तालीस सौ पचहत्तर का है, यानी कि साल दर साल इसका जो रेवेन्यू है वो इंक्रीज होते चला गया। टोटल असिस्ट की अगर बात कर लेते हैं तो 2021 में ग्यारह सौ उन्नीस करोड़ का था, 2022 में बारह सौ तिरसठ करोड़ का और 2023 के अंदर जो था वो 1504 करोड़ का था। अब हम लोग इसकी प्रॉफिट के ऊपर अगर बात करते हैं तो कंपनी ने 2021 में जो प्रॉफिट जनरेट किया था वो किया था बत्तीस पॉइंट चार छह करोड़ का, 2022 के अंदर तैंतीस पॉइंट छह सात करोड़ का और 2023 के अंदर चौसठ पॉइंट जीरो सात करोड़ का, यानी कि कंपनी साल दर साल अपना जो है प्रॉफिट वो इंक्रीज यहाँ पे कर रहा है। अब इसका हम लोग प्राइस रेंज की अगर बात करेंगे, यदि आप रेगुलर हैं तो आपको जो प्राइस रेंज मिलने वाला है वो दो सौ अस्सी से दो सौ अस्सी से लेकर के दो सौ पंचानवे रुपया के बीच में देखने को मिलेगा और इसमें आप, आप अप टू दो लाख तक का कर सकते हैं। यदि आप एम्प्लॉय हैं इसका popular vehicle and service IPO का, सर्विस का, तो आपको जो प्राइस रेंज मिलने वाला है वो मिलने वाला है दो सौ बावन से दो सौ सड़सठ के बीच में और इसमें दो लाख रुपए तक का आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यदि आप हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल हैं तो आपको प्राइस रेंज मिलेगा दो सौ अस्सी रुपया से लेकर के दो सौ पंचानवे रुपया के बीच में और इसमें आप अप्लाई दो लाख से पांच लाख तक के बीच में अप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग जो बात करते हैं मेन पॉइंट क्या हम लोग इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इसका बेस मॉडल क्या है, रोल मॉडल क्या है। तो सबसे पहले समझिए जो पॉपुलर व्हीकल एंड सर्विस जो है वो एक ऑटोमोबाइल डीलरशिप कंपनी है। इसका रो, रोल मॉडल क्या है, तो इसका रोल मॉडल है जितने न्यू व्हीकल सर्विसिंग होता है या फिर स्पेयर पार्ट डिस्ट्रीब्यूशन का, ड्राइविंग स्कूल का, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस, ये सभी चीजें वो सेल करता है। दिसंबर 2023 के अंदर बात करें तो इसका इकसठ शोरूम था, 133 सेल्स आउटलेट था, 32 प्री ओन्ड व्हीकल शोरूम था, एक सौ उनचालीस ऑथराइज सर्विस सेंटर और 43 रिटेल आउटलेट एंड 24 इसका वेयर हाउस है। वेयर हाउस की बात कर लेते हैं तो केरला के 14 डिस्ट्रिक्ट में इसका वेयर हाउस है, कर्नाटक का 8 डिस्ट्रिक्ट में है, तमिलनाडु का 12 डिस्ट्रिक्ट में है और महाराष्ट्र के 9 डिस्ट्रिक्ट में इसका जो है अभी वेयर हाउस है। तो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि क्या हमें इसका आईपीओ लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मेरे हिसाब से इसका आईपीओ लेना सही रहेगा, क्योंकि ये जो कंपनी है हर साल अपना रेवेन्यू प्रॉफिट असिस्ट जो है इंक्रीज करते जा रहा है। साथ ही साथ इसका रोल मॉडल काफी मुझे अच्छा लग रहा है। बाकी यदि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप अपना जो है एक्सपर्ट से जरूर सलाह लेंगे, जो भी आपके फाइनेंशियल मैनेजर होंगे उससे समझ बूझ के ही आप इसमें अपना जो है इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो मेरे ओपिनियन के हिसाब से आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बाकी आप अपने रिस्क पे कीजिए या फिर नहीं कीजिए, क्योंकि मैं एक सेमी रजिस्टर्ड व्यक्ति नहीं हूँ। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।